Friends Pushpa Impossible serial के special video में मैं आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करती हूँ और लेके आई हूँ कुछ अपने सोच, कुछ अपने विचार और कुछ अपनी इच्छा। तो जैसा कि हम लोग पिछले दिनों जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम इस सीरियल के अंदर चल रही थी, वो थी राशि की प्रॉब्लम जिसे दुष्यंत ने स्टॉकिंग करके परेशान कर रखा था। और इस कहानी का यानी कि दुष्यंत के कारनामों का अंत होता है कॉलेज के ऑडिटोरियम में, जबकि कॉलेज फेस्ट चल रहा होता है। और आपने देखा ही पिछले एपिसोड में कि किस तरीके से बापोद्रा की कोशिश, राशि की बोल्डनेस सब काम आती है और दुष्यंत पकड़ा जाता है, एमएलए का बेटा पकड़ा जाता है। तो ये कहानी तो अंत हो गई। अब आगे का, आगे इस कहानी का कोई हिस्सा खुलेगा तो देखेंगे। लेकिन और अभी जो फिलहाल एक प्रॉब्लम चल रही है कि गोलू इनको मिलेगा कि नहीं, किसे? तो महेंद्र भाई को। तो अब आपको ये मालूम ही चल चुका है कि गोलू का केस स्पेशली देवी सिंह शेखावत जी ले रही हैं। तो यहाँ पर भी पुष्पा कामयाब हो गई देवी सिंह जी के इमोशन को जगाने में। तभी तो वो यूएसए का प्रेस कॉन्फ्रेंस, सेमिनार वगैरह छोड़कर आ रही हैं वापस इंडिया गोलू का, महेंद्र का केस लड़ने के लिए। और जैसे ही महेंद्र को ये खुशी मिली है कि उसका केस, जबकि कोई वकील हाथ नहीं लगा रहा था कि ये केस तो एनी how Ayushi madam को ही जाना है, क्योंकि बायोलॉजिकल मदर है वो, ये तो महेंद्र को बेटा मिल ही नहीं सकता है गोलू। ऐसे में पुष्पा पुष्पा ने देवी सिंह जी को जिस तरह से इमोशनल हैंडल किया है, और देवी सिंह तो खुद ही इमोशनल है और पुष्पा की कोशिश काम कर गई। तो फिर फ्रेंड्स, अब देवी सिंह शेखावत जी आने वाली हैं अमेरिका से, यूएसए से वापस अपना सारा जरूरी काम छोड़कर महेंद्र के लिए केस लड़ने। और ये बात पक्की है कि वो तो केस हारेंगे नहीं और महेंद्र को गोलू जरूर मिल जाएगा। फिर भी वन परसेंट तो चांस बना ही रहता है कि बायोलॉजिकल मदर अगर आयुषी जी हैं तो कहीं वो ना जीत जाएं। और मैं आपको बताऊंगी कि आगे इस केस को आयुषी मैडम के लिए जो लड़ रही हैं वो हैं नयन तारा जगलपुत्रा। अब वो भी बहुत बड़ी वकील हैं, आगे के एपिसोड में आप उनको देखेंगे। हालांकि मैंने उनकी एक तस्वीर यहाँ पर लगाई है जिनकी मैं आपको अभी उनकी तस्वीर मैं दिखा दूंगी। अभी तो फ़िलहाल आप ये मैडम को देखिए, हमारी जो देवी सिंह शेखावत मैडम है, हाँ ये हैं, ये देखिए, ये जो तस्वीर है ना, ये है नयनतारा जुगलपुत्रा की, जिनको, जिन, जो कि आयुषी मैडम का केस लड़ रही हैं। तो खैर, हम, हमें एक परसेंट तो सोचना ही चाहिए कि केस में क्या मोड़ आएगा, कहीं केस हार ना जाए। लेकिन देवी सिंह शेखावत जी इस केस को हारेंगी नहीं, जीतेंगी। यानी कि अभी हमें Pushpa Impossible में फिर से एक बार देवी सिंह शेखावत जी की वकालत देखनी है, उनका टशन देखना है और उनकी जीत को हमें सेलिब्रेट करना है। तो ये तो हमें अच्छा लगा कि उनको डायरेक्टर, प्रोड्यूसर जो हैं सीरियल में दोबारा लाएं। एक बार तो वो दिलीप वाले केस में थी, लेकिन दोबारा लाएं। तो फ्रेंड्स, मेरी हार्दिक इच्छा है कि जिस तरह से हमारे जो डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और जो स्टोरी राइटर हैं, वो लोग पुराने कलाकार को एक एक करके लाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अभी पिछले एपिसोड में उन्होंने तेजस्विनी डीसीपी मैडम को भी लाया था। तो हार्दिक इच्छा है कि वो लोग दामिनी मैडम को भी लाएं। हमारी दामिनी मैडम ने भी काफ़ी अच्छा काम किया था। और नानावटी सर, उन्हें हम कैसे भूल सकते हैं। जब से पुष्पा स्कूल से निकली हैं पुष्पा जी, तब से नानावटी सर बहुत कम दिखाई दे रहे हैं और इधर तो काफ़ी दिनों से ही दिखाई दिए हैं। तो नानावटी सर फिर आए, ये मेरी शुभकामना है, ये मेरा रिक्वेस्ट है इस सीरियल के डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, कहानीकार सभी से। और साथ ही मेरा रिक्वेस्ट ये भी है कि वसुंधरा रायधन जी भी एक बहुत ही अच्छी कलाकार थी और काफ़ी अच्छा उन्होंने किया था। और मानसी जी, मानसी जी का भी रोल मुझे काफ़ी अच्छा लगा था और मुझे मालूम है कि आप लोगों को भी अच्छा लगा होगा। तो वसुंधरा रायधन जी, मानसी रायधन जी भी दोबारा कहानी में लौटे तो काफ़ी अच्छा लगेगा। और अंत में, अंत में नहीं बोलूँगी, अभी तो हमारे आ, सरन सर बाकी हैं। सरन सर चूंकि काकू के साथ रहते हैं, लेकिन काफ़ी दिनों से इन्हें भी नहीं दिखाया जा रहा है, तो थोड़ा सा अधूरा लग रहा है, क्योंकि इनकी याद हमें समय समय पे आती रहती है। लेकिन अंत में एक कलाकार जिसने इस इस सीरियल को काफ़ी मजबूती दी थी, अब आप सोचिए कि मैं किन की बात कर रही हूँ, समझ गए? जी हाँ, मैं दिलीप पटेल की बात कर रही हूँ। तो क्या आपको भी लगता है कि दिलीप पटेल को फिर से एक बार सीरियल में वापस आना चाहिए? अगर आपको भी लगता है तो चलिए एक बार हम लोग सभी एक साथ इस video को स्प्रेड करें कि दिलीप पटेल को भाई दोबारा लाओ इस सीरियल में। दिलीप पटेल का काम अच्छा था। हाँ भाई, अब उसे आ, कोशिश करना कि वो पुष्पा का दुश्मन बन के ना आए, कुछ पुष्पा का छीनने के लिए नहीं आए, क्योंकि हमें पुष्पा का स्ट्रगल अब और देखने की इच्छा नहीं है, क्योंकि काफ़ी स्ट्रगल वो कर रही है ऑलरेडी। हाँ, अब आप दिलीप की एंट्री अगर डायरेक्टर प्रोड्यूसर करवाते हैं तो वो सोचें कि कैसे उनकी एंट्री होगी, ताकि दिलीप पटेल का जो एक्ट है, जो उनका संवाद है, फिर से सुनने को मिले। काफ़ी अच्छे एक्टर थे दिलीप पटेल। तो फ्रेंड्स, मैंने ये video अपने मन की बातों के लिए, मन की बातों को आप सबके साथ शेयर करने के लिए बनाया है। तो आपको ये video कैसा लगा एक लाइक करके तो मुझे ज़रूर बताइएगा। फिर मैं आऊँगी किसी special video के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।